Hello friends, SG exam YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको RPVT 2021 के लिए जो काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है उसके लिए मैं आपको seat matrix बता रहा हूँ, यानी कौन सी कॉलेज में कितनी सीट्स हैं, टोटल कितनी सीट्स हैं और कौन-कौन सी कॉलेज आपको मिलेगी, किस कॉलेज में गवर्नमेंट सीट है और किस कॉलेज में प्राइवेट सीट है, ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको कॉलेजों के नाम बता देता हूँ। सबसे पहले आपके पास college of veterinary and animal science Bikaner, जो ही आपका एग्जाम कंडक्ट करवाती है हर साल RPVT का, तो ये है एक कॉलेज, ठीक है। फर्स्ट नंबर पे ये गवर्नमेंट कॉलेज है। सेकंड नंबर पे आपके उदयपुर वाली जो गवर्नमेंट कॉलेज है, college of veterinary and animal science, ये भी गवर्नमेंट है। और थर्ड नंबर पे आपके पास ये भी है पोस्ट ग्रेजुएट veterinary जो कॉलेज है, ये जयपुर वाली, ये भी आपके पास क्या है, गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है। इन तीन के अलावा जो भी गवर्नमेंट जो भी कॉलेज है वो सारी की सारी प्राइवेट है। जैसे आपके पास ABC Aravali veterinary college Sikar वाली हो गई, एमजेएफ कॉलेज आपके चोमू जयपुर वाली हो गई, और एसीवीएम जयपुर एक कॉलेज ये है, और एक एमबी Veterinary कॉलेज डूंगरपुर में आपके पास है। तो चार प्राइवेट कॉलेज हैं और तीन गवर्नमेंट कॉलेज है, टोटल सात आपके पास RPVT के लिए veterinary कॉलेज हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए आपके पास जो REGULAR SEAT है, REGULAR SEAT का मतलब है नॉर्मल सीट, यानी जहाँ पर फीस बहुत कम लगती है। यहाँ पर, अम, कैटेगरी के अकॉर्डिंग या फिर गर्ल्स की जो फीस है वो सेवन थाउजेंड के अप्रॉक्स है, और जो बॉयज़ की या फिर जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी फ़ीस, अ, फिफ्टीन थाउजेंड के अप्रॉक्स है। मुझे क्लियर आइडिया नहीं, अ, लेकिन, अ, ये ज़रूर पता है कि या तो, अ, कैटेगरी के अकॉर्डिंग इसमें फ़ीस है या फिर गर्ल्स की कम है और बॉयज़ की ज़्यादा है, जो भी है। लेकिन REGULAR SEAT की मैक्सिमम जो फीस है वो आपके पास फिफ्टीन थाउजेंड के अप्रॉक्स है, इससे ज़्यादा नहीं है, ठीक है। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं, देखिए जो ये seat matrix है ये आपके पास 2020 के अकॉर्डिंग है, 2021 का कोई seat matrix, अ, नहीं आया अभी तक। और देखिए 2021 में कोई, अम, आपके पास कोई भी प्राइवेट या गवर्नमेंट कॉलेज अभी तक नहीं खुली है। देखिए और भी आपको प्राइवेट कॉलेज आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन उनको 2020 के अकॉर्डिंग, अ, जो भी है आपके veterinary यूनिवर्सिटी है बीकानेर, इससे मान्यता प्राप्त नहीं है और किसी को, ठीक है। तो ये आप थोड़ा ध्यान रखें, केवल यही प्राइवेट कॉलेज और यही गवर्नमेंट कॉलेज है। तो देखिए इसमें REGULAR SEAT की अगर मैं बात करूं, देखिए यहाँ पर जो कॉलेज वाइज सीटें हैं वो आपके पास बीकानेर में जो REGULAR SEAT है यानी जो नॉर्मल सीट है वो 28 है, उदयपुर में 28 है और जयपुर की गवर्नमेंट कॉलेज में भी 28 है। अब ये कैटेगरी वाइज दे रखी है, कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको अच्छे से जूम करके दिखा देता हूँ कौन सी कैटेगरी में बॉयज़ की कितनी सीट है और गर्ल्स की कितनी सीट है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं PAYMENT SEAT की। अगर आप सबसे पहला दिमाग आप सवाल ये आता है आपके दिमाग में कि PAYMENT SEAT की फ़ीस कितनी है, तो देखिए नॉर्मल सीट की जो फीस है फिफ्टीन थाउजेंड के अप्रॉक्स या सेवन थाउजेंड के अप्रॉक्स, वो तो लगेगी ही लगेगी। साथ में आपके पास जो पेमेंट है डोनेशन, वो किसी भी कैटेगरी का स्टूडेंट हो उसके लिए टू लैक्स और अलग से लगता है, ये ध्यान रखना, दो लाख रुपए फीस अलग से लगेगी, ठीक है, टू लैक्स अलग से लगेगा आपके। इसके बाद देखिए अब PAYMENT SEAT की बात कर लें तो PAYMENT SEAT की अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो देखिए बीकानेर यूनिवर्सिटी में फोर्टी सीट्स हैं, उदयपुर में 40 सीट्स हैं, जयपुर वाली में 40 सीट्स हैं। सीकर वाली जो प्राइवेट कॉलेज है इसमें 28 सीट्स हैं, चोमू वाली में 28 सीट्स हैं, जयपुर वाली में 28 सीट्स हैं और आपके पास एमबी Veterinary कॉलेज डूंगरपुर वाली में 40 सीट्स हैं। अब आप टोटल कर सकते हैं सारी की सारी कितनी सीटें यहाँ पर हो रही है। देखिए आपके पास रेगुलर जो सीट्स हैं वो आपके पास 84 सीट्स हो जाती है। रेगुलर जो सीट है नॉन पेमेंट नॉर्मल सीट है वो 84 है और बाकी की जो आपके पेमेंट सीट अगर सारी को अगर हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए आपके पास जो टोटल सीट्स है वो आपके पास 328 गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेज की सीटें हो जाती है मिला के, ठीक है। तो इन्हीं सीटों पे आपका एडमिशन होना है और आपको केवल यही कॉलेज आपको देखने को मिलेगी और इनकी फ़ीस भी मैंने बता दी है। अब देखिए इनका रिजर्वेशन कैसे कैसे है, वो रिजर्वेशन देखिए आपके पास यहाँ नीचे लिखा हुआ है कि फाइव सीट पे रिजर्वेशन है वो पीएच कैंडिडेट का होगा, एक परसेंट पे जो आपके हैं आपके डिफेंस और पैरामिलिट्री के जो स्टूडेंट्स हैं उनका रिजर्वेशन होगा और बाकी का आपके पास जो सीटें दे रखी है वो सारी की सारी आपके सामने यहाँ पर सीटें दे रखी है, क्योंकि यहाँ पर देखिए कैटेगरी के अकॉर्डिंग दे रखा है तो फाइव परसेंट जो रिजर्वेशन होगा वो केवल आपके पास इन्हीं कैटेगरी में से अलग से निकल के आएगा, ठीक है। तो यह आपके पास पूरा total seat matrix हो चुका है, इसके अकॉर्डिंग ही आपको 2021 की काउंसलिंग करवानी है।